साथियों, आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ divisibility के दो सवाल, divisibility Of 3। ये पांच मिनट का वीडियो है जो आपके लिए बहुत उपयोगी होगा। आपने विभाज्यता का तीन के नियम के से रिलेटेड सवाल बहुत देखे होंगे जिसमें स्टार स्टार बना करके वो बोल देता है कि बताओ इसमें कौन सी संख्या आएगी, लेकिन ऐसे क्वेश्चन भी बहुत अच्छे होते हैं। इसमें पांच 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 सौ बार लिखा और कह रहा है अगर हम तीन से भाग करें तो शेषफल क्या होगा, और इसमें एक संख्या दे रखी एक से लेकर के सौ तक, मतलब ये पूरी एक संख्या और तीन से भाग करें तो क्या आपका शेषफल आएगा। ये दो सवाल हम लोग करेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग विभाज्यता मतलब divisibility Of 3 पढ़ेंगे, ठीक है ना। क्या होती है विभाज्यता ऑफ तीन की? तो जैसे मान लीजिए हम कोई संख्या लिखें एक दो तीन चार पांच छह, कुछ भी संख्या लिखें सात आठ नौ दस ऐसे लिखा, और हम क्या बताओ कि तीन से विभाज्यता का क्या नियम है, या अगर हम तीन से इसको भाग करेंगे तो शेषफल क्या पड़ेगा। तो अगर आप भाग करेंगे तो देखिए सबको जोड़िए, एक दो तीन तीन छह चार दस पाँच पंद्रह छह इक्कीस इक्कीस अट्ठाईस अट्ठाईस छत्तीस छत्तीस और नौ पैंतालीस पैंतालीस और दस पचपन। तो तीन से भाग करने पर अगर पचपन आ रहा है, सभी संख्याओं का इसमें जोड़ करा तो पचपन आ रहा है, यानी अगर हम पचपन को तीन से भाग करेंगे तो तीन इक्कम तीन बचा दो, तो तीनों अट्ठी कितना आ गया चौबीस, ठीक है ना। यहाँ पर आ गया एक, यानी शेषफल एक बचेगा। आपने देखा कि अगर हम पूरी संख्या लिखकर भाग करते तब भी ये एक ही शेषफल बचता, या ये वाली जो हमने ट्रिक लगाई है जो होती है कि सभी अंकों का योग मतलब जो संख्या दे रखी होगी उसको जोड़ करके तीन से भाग कर दीजिए, जो शेषफल आएगा तो वही आएगा। ये पढ़ लिया, लेकिन इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। अगर हम थोड़ा और जल्दी करें इस चीज को तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, जैसे हमने लिखा नौ और दस, देखिएगा तीन बनाने की कोशिश करिए या तीन से जो कट जाए वो बनाने की कोशिश करिए। देखिए दो और एक तीन जोड़ा तीन बन गया, तीन बन गया, पांच आठ नौ कट गया, ठीक है ना। अब यहाँ देखेंगे आठ सात पंद्रह कट गया, नौ कट गया, और दस और छह कितना बचा सोलह। अब तीन को सोलह से भाग कर दीजिए तो तीन पचे पंद्रह और यहाँ पर एक आ गया, यानी अभी शेषफल कितना आ गया एक, वही चीज हुई। अब अब हम अपने सवालों पे चलते हैं और सवाल में देखते हैं कि हमसे क्या पूछा गया है। अब देखिएगा बहुत आसानी के संग दो बड़े बड़े प्रश्न हम लोग करेंगे, केवल इतने जानने की वजह से कि विभाज्यता का नियम क्या होता है। हमें पांच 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 पहला प्रश्न जो दे रखा है, क्वेश्चन हम पहला उठाएंगे। हमें पांच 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 एक नंबर दे रखा है, कितनी बार है ये सौ बार दे रखा है। तो क्या हम सौ बार पांच बार लिख के डिवाइड करेंगे? ऐसे तो पूरी कॉपी भर जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होगा। या पांच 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 को हम लोग अगर शॉर्ट करना चाहेंगे तो अभी हमने सिखाया है कि सभी संख्याओं को जोड़ लीजिए, तो पांच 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 कितनी बार लिखा है सौ बार, तो पांच गुणते सौ, ये सारी संख्या जुड़ गई और पूरी संख्या को तीन से भाग करके देख लीजिए तो यहाँ पर आ गया आपका पांच सौ। अब देखिएगा अब आप पांच सौ को तीन से मत भाग करिए, इनको भी जोड़ लीजिए, जीरो जीरो यहाँ बचा पांच, तो पांच को तीन से भाग करेंगे तो कितना आ गया आपका, क्योंकि पांच सौ संख्या बन गई फिर पांच बन गई, अब पांच को तीन से भाग करेंगे तो तीन इक्कम तीन आएगा, बचेगा शेषफल दो। तो इसका सही उत्तर आ गया, रिमाइंडर कितना बचेगा हमारे पास दो बचेगा, ठीक है ना। इसका आंसर हो गया।
अब दूसरा प्रश्न जो हमें दोस्तों दे रखा है वो क्या दे रखा है, थोड़ा गौर करेंगे कि हम एक संख्या दे रखी है यहाँ पर। क्या दे रखी है दूसरे प्रश्न में? संख्या दे रखी है हमें, और संख्या है वो कि एक दो तीन और ऐसे ऐसे करके पूरी बड़ी संख्या गई है, हमें निन्यानवे और सौ तक दे रखी है दूसरे सवाल में, और इसको हमें तीन से भाग करना है। यहाँ पे इसको तीन से भाग करना है। अगर अब हम इसको तीन से भाग करने जाएंगे तो इनको जोड़ेंगे कैसे, क्योंकि पांच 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 तो सौ बार तो इजी है। तो याद करिए आपने पढ़ा होगा प्रथम n संख्याओं का योगफल का फॉर्मूला। फॉर्मूला होता था आपका, अगर आपको याद हो, n, n plus one और बाई टू, मतलब जहां तक संख्या गई है उसको n बोलते थे, उसमें एक अधिक बढ़ाइए और बटे दो कर दीजिए तो आपको जोड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों याद करिएगा जैसे हमने अभी लिखा था एक दो तीन चार पांच और कहां तक लिखा था हमने दस तक, और जोड़ करके हम पचपन लाए थे अगर आपको याद हो। तो आप इसकी जगह फॉर्मूला यूज करिए, जैसे कि दस गुणते दस तक गई थी ग्यारह बटे दो, तो देखिए डायरेक्ट आपका पचपन आ गया, जोड़ने की जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि एक से लेके सौ तक बहुत बड़ा है तो हम डायरेक्ट जोड़ नहीं सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, देखिएगा एन की जगह रखेंगे सौ और गुणते करेंगे एक सौ एक और बटे लिखेंगे दो। अब यहाँ काटेंगे तो ये आ जाएगा पचास गुणते एक सौ एक, ये इनका गुणा करने पे जोड़ आ जाएगा, लेकिन हम गुणा नहीं करेंगे। अगर आप देखना चाहें तो इसको हम तीन से निपटा सकते हैं ऐसे, अगर हमें तीन से भाग करना हो, तीन से हम पचास को भाग करेंगे तो एक शेषफल आएगा, गुणते तीन से एक सौ एक को भाग करेंगे तो निन्यानवे आएगा, शेषफल बचेगा दो, तो दो एक कम कितना बच गया, दो आ गया। इसका आंसर कितना आ गया, दो आ गया। देखिएगा फिर से मैं दिखा देता हूं, अगर मैं तीन को पचास से डिवाइड करूंगा तो आपका कितने तक जाएगा, आपका सैतालीस, इसके बाद आपका ये उनचास हो जाएगा, पचास जो इक्यावन से पहले अड़तालीस, यहाँ दो बचेगा, क्षमा कीजिएगा दो बचेगा, अड़तालीस दो पचास, और यहाँ पर एक सौ एक बचेगा, निन्यानवे निन्यानवे और सौ एक सौ एक दो, तो दो और दो कितना हो गया यहाँ पर चार बचेगा। कितना आ गया शेषफल, चार आ गया। देखिएगा चार आ गया, लेकिन चार अभी भी बड़ा है तीन से, तो एक बार और भाग चला जाएगा, तो तीन एक कम तीन, शेषफल कितना आ गया, एक आ जाएगा, इसका उत्तर एक हो जाएगा। होप सो आपको दोनों प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे, कौन सा आपको क्लियर होगा कमेंट बॉक्स में ढेर सारा प्यार दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट छोटे से टॉपिक में, तब तक के लिए बाय।